गाइस, आज की वीडियो में मैं एक ऐसी मूवी को एक्सप्लेन करने वाला हूँ, जिसमें एक लड़की का गला काटकर फेंक दिया जाता है और फिर कैसे एक साइंटिस्ट उस कटे हुए सर को एक रोबोट में बदल देता है और फिर वो लड़की क्या क्या करती है। आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। मूवी की स्टार्टिंग में हम वर्ल्ड वॉर के 300 साल बाद का सीन देखते हैं। ये सीन है सन पच्चीस का। फिर हम एक स्पेसशिप को देखते हैं, जिस पर कई सारे लोग रहते हैं और वो अपना कचरा नीचे फेंका करते थे। एक दिन एक साइंटिस्ट को उस कचरे में से एक लड़की का कटा हुआ सर मिलता है। अब वो उस कटे हुए सर को घर लाता है और उसको रिपेयर करके उसे एक रोबोट की बॉडी दे देता है। अगली सुबह अब उस लड़की की आँख खुलती है, जो अब बिल्कुल ठीक हो चुकी है और उसके पास अब एक नई बॉडी भी है, लेकिन उसकी याददाश्त चली गई है और उसे कुछ भी याद नहीं है कि आखिर वो है कौन और कहाँ से आई है। फिर वो अपने बारे में साइंटिस्ट से पूछती है। अब साइंटिस्ट उस लड़की से बताता है कि तुम मुझे एक कचरे से मिली हो और उस वक्त तुम्हारा आधा शरीर खराब हो चुका था, फिर मैं तुम्हें घर ले आया और तुम्हें एक नई बॉडी भी दी। अब साइंटिस्ट उस लड़की को बाहर का नजारा दिखाता है। फिर वो लड़की उस स्पेसशिप को भी देखती है और साइंटिस्ट से पूछती है कि आखिर ये क्या है। तब साइंटिस्ट उसे बताता है कि ये एक आखिरी शहर है जो वर्ल्ड वॉर के बाद सुरक्षित बचा और इस शहर का नाम स्काई सिटी है। स्काई सिटी के लोग काफी अमीर हैं और उनकी लाइफ भी काफी अच्छी है और हर कोई वहाँ पर जाना चाहता है। अब साइंटिस्ट उस लड़की का नाम रखता है और कहता है कि आज से तुम्हारा नाम ALITA है। अब ALITA अपना नया नाम सुनकर काफी खुश हो जाती है। इसके बाद ALITA की मुलाकात ह्यूगो से होती है। ह्यूगो उसे देखकर काफी हैरान था क्योंकि ALITA की आधी बॉडी इंसान की थी और आधी बॉडी रोबोट की। और फिर ह्यूगो और ALITA आपस में अच्छे दोस्त बन जाते हैं। अगले दिन साइंटिस्ट से मिलने उसकी वाइफ आती है और वो ALITA को देखती है, जिसको देखकर वो काफी हैरान थी क्योंकि साइंटिस्ट ने ALITA को जो बॉडी दी है वो उसकी बेटी की थी। दरअसल कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से साइंटिस्ट और उसकी वाइफ में डिवोर्स हो गया था। यहाँ पर हमें ये भी पता चलता है कि साइंटिस्ट की बेटी की डेथ हो चुकी है और अब वो ALITA को ही अपनी बेटी मानता है, इसीलिए उसने अपनी बेटी की बॉडी ALITA को दी है। इसके बाद ह्यूगो ALITA को घुमाने ले जाता है और वो उसे ऐसी जगह ले जाता है जहाँ से स्काई सिटी बहुत ही करीब नजर आता था। ह्यूगो बताता है कि वो भी एक दिन स्काई सिटी जाकर ही रहेगा और इसीलिए आजकल वो बहुत मेहनत करके पैसे कमा रहा है। फिर वो ALITA से ये भी बताता है कि साइंटिस्ट ने तुम्हें एक कचरे से उठाया था और वो कचरा स्काई सिटी से ही आता है, इसका मतलब तुम भी स्काई सिटी से ही आई हो। लेकिन ALITA को तो कुछ भी याद नहीं था। अब रात को ALITA साइंटिस्ट को कहीं जाते हुए देखती है और फिर वो भी साइंटिस्ट का पीछा करने लगती है। यहाँ पर ALITA को पता चलता है कि साइंटिस्ट एक हंटर वॉरियर है। दरअसल हंटर वॉरियर वो होते हैं जो गुनहगारों और हत्यारों को मारते हैं, जिसके बदले हंटर वॉरियर को पैसे भी मिलते हैं। अब वहाँ पर एक गुनहगार किलर आ जाता है जो उस सिटी के काफी लोगों को मार चुका था। यहाँ पर उसके साथ दो लोग और थे अब ALITA दो किलर्स को जान से मार देती है और एक किलर वहाँ से भाग जाता है। फिर साइंटिस्ट मरे हुए किलर्स का सर लेकर एक फैक्ट्री में जाते हैं, जहाँ से उन्हें कुछ पैसे भी मिलते हैं। इसके बाद हम वेक्टर को देखते हैं, जो शहर में होने वाले रेस गेम का मालिक है। दरअसल ये वही गेम है जिस गेम के जीतने वाले को स्काई सिटी में जाने का मौका मिलता है। यहाँ पर हम वेक्टर के साथ साइंटिस्ट की वाइफ को भी देखते हैं, जो स्काई सिटी जाना चाहती है और इसमें वेक्टर उसकी मदद करेगा। अब हम उसी रोबोट को देखते हैं जिसको ALITA ने मार के भगाया था। फिर वो वेक्टर को ALITA के बारे में बताता है कि वो कितनी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन वेक्टर यहाँ पर काफी गुस्सा था क्योंकि उसका रोबोट एक छोटी सी लड़की से हार कर आया है। अब वेक्टर उस रोबोट को वार्निंग देता है और कहता है कि अगर तुम ALITA को मारकर मेरे पास नहीं ला पाए तो मैं तुम्हें भी जान से मार दूंगा। इसके बाद ह्यूगो ALITA को एक शिप दिखाने के लिए ले जाता है और कहता है कि ये शिप 300 साल पुरानी है, यानी कि वर्ल्ड वॉर के टाइम की है। अब ALITA उस शिप को देखकर काफी अट्रैक्टिव होती है और वो खुद को नहीं रोक पाती और पानी के अंदर उस शिप में चली जाती है, जहाँ पर उसे एक रोबोट बॉडी मिलती है। इसके बाद ALITA उस बॉडी को लेकर साइंटिस्ट के पास आती है और कहती है कि ये बॉडी मेरे अंदर इजेक्ट कर दो, यानी कि उसे मेरी बॉडी की जगह बदल दो। लेकिन साइंटिस्ट उसे मना कर देता है और कहता है कि ये बॉडी काफी पावरफुल है और हो सकता है कि तुम इस बॉडी की पावर्स को कंट्रोल ना कर सको, जिससे तुम्हारे साथ कुछ बुरा भी हो सकता है। अब साइंटिस्ट के मना करने पर ALITA काफी दुखी हो जाती है। फिर वो एक फैक्ट्री में जाती है और कहती है कि आज से वो भी एक हंटर वॉरियर है। इसके बाद वो ह्यूगो के साथ एक बार में जाती है और उस बार में काफी सारे हंटर वॉरियर भी बैठे थे। फिर वो सभी लोगों से कहती है कि उन लोगों को वेक्टर के रोबोट को मार देना चाहिए, क्योंकि वेक्टर का रोबोट किलर है जो शहर में हो रहे मर्डर्स में शामिल है। अब उनमें से एक हंटर ALITA का काफी मजाक उड़ाता है और कहता है कि अब हमें एक बच्ची बताएगी कि आखिर हमें क्या करना है। फिर ये सुनकर ALITA उससे लड़ने लगती है और उसे हरा देती है। अब ये देखकर वहाँ बैठे सभी हंटर वॉरियर काफी हैरान थे। तभी वहाँ पर वेक्टर का वो रोबोट आ जाता है जिसे वेक्टर ने मॉडिफाई करके काफी स्ट्रॉन्ग बना दिया था। फिर वो ALITA पर अटैक कर देता है और ALITA भी कुछ कम नहीं थी, वो भी उल्टा उस पर हमला कर देती है। फिर वो रोबोट जान बचाने के लिए अंडरग्राउंड एक जगह पर चला जाता है और ALITA भी उसका पीछा करते हुए उसी जगह पर चली जाती है। यहाँ पर उन दोनों में काफी फाइट होती है और आखिर में उस फाइट से ALITA की बॉडी कई सारे टुकड़ों में कट जाती है। तभी वहाँ पर साइंटिस्ट आ जाते हैं और उस रोबोट को वहाँ से भगा देते हैं। फिर वो ALITA का सर लेकर अपनी लैब में चले जाते हैं। जो बॉडी ALITA को शिप में से मिली थी वो उस बॉडी को ALITA के साथ अटैच कर देते हैं। अगली मॉर्निंग जब ALITA सोकर उठती है तो उसे काफी अच्छा फील हो रहा था और वो उस बॉडी में काफी अच्छे से एडजस्ट भी हो गई थी।
जो काफी ज्यादा पावरफुल थी। इसके बाद ALITA ह्योगो के पास जाती है और उसे अपनी बॉडी दिखाती है और वो काफी ज्यादा खुश भी हो जाता है। अब ह्योगो ALITA को रेस गेम में पार्टिसिपेट करने के लिए बोलता है और कहता है कि तुम अपनी इस पावरफुल बॉडी की मदद से आसानी से वो गेम जीत सकती हो और इसके बाद हम दोनों एक साथ स्काई सिटी चले जाएंगे। अब वो ह्योगो के लिए उस रेस में पार्टिसिपेट करती है क्योंकि वो ह्योगो को अंदर ही अंदर पसंद करने लगी थी। फिर हम उसी रोबोट को देखते हैं जिसको क्लब में ALITA ने फाइट करके हराया था। वो अपनी इंसल्ट की वजह से ALITA से बदला लेना चाहता था, इसीलिए वो शहर में हुए एक कत्ल का इल्जाम ह्योगो पर लगा देता है। अब ह्योगो एक किलर बन चुका था। दूसरी तरफ हम ALITA को देखते हैं जिसने रेस में पार्टिसिपेट किया था और अब उसकी रेस स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पर जितने भी रोबोट्स ने ALITA के साथ पार्टिसिपेट किया था उन सभी रोबोट्स को वेक्टर ने ALITA को मारने के लिए भेजा था। अब यहाँ पर वो सारे रोबोट्स ALITA पर हमला करते हैं, लेकिन ALITA भी कम नहीं थी, इसीलिए वो एक एक करके सभी रोबोट्स को मारने लगती है। तभी उसके पास ह्योगो का कॉल आता है जो उसे बताता है कि उसको जान से मारने के लिए उसके पीछे हंटर्स पड़ गए हैं। अब ALITA रेस को छोड़कर ह्योगो को बचाने के लिए वहाँ से निकल जाती है। फिर वो ह्योगो के पास जाती है और उन हंटर्स को मार देती है। तभी वहाँ पर शहर के पुलिस वाले आते हैं जो ह्योगो को मारने आए थे, क्योंकि पूरे शहर में ये खबर फैल गई थी कि ह्योगो एक किलर है। अब सभी लोग ह्योगो को मारने के लिए आगे बढ़ते हैं और मौका पाकर एक हंटर ह्योगो को मार देता है। ये देखकर ALITA काफी दुखी थी और रो रही थी। तभी वहाँ पर साइंटिस्ट की वाइफ आती है जो ALITA से बताती है कि तुम ह्योगो का सर काट लो, क्योंकि इसके बाद वो उसके सर के साथ एक बॉडी लगा देंगे जिससे एक बार फिर ये जिंदा हो जाएगा। उसकी बात सुनकर ALITA ऐसा ही करती है और ह्योगो का सर काटकर बाहर खड़े पुलिस वालों और हंटर वॉरियर्स को दिखा देती है। लेकिन बाद में वो ह्योगो का सर साइंटिस्ट के पास लेकर जाती है जो उसके सर के साथ एक दूसरी रोबोटिक बॉडी जोड़ देते हैं। अब ह्योगो दोबारा जिंदा हो जाता है। अब साइंटिस्ट ALITA से बताते हैं कि स्काई सिटी में जाना इतना भी आसान नहीं है, क्योंकि वेक्टर एक बहुत बुरा इंसान है जो लोगों को स्काई सिटी में जाने के सपने दिखाता है और उनके रेस में आते ही अपने रोबोट्स के जरिए उन्हें हरा देता है या तो जान से मरवा देता है। अब ये सुनकर ALITA को बहुत गुस्सा आता है और वो वेक्टर को मारने के लिए निकल जाती है। वेक्टर की फैक्ट्री में आते ही काफी सारी रोबोटिक मशीन ALITA पर अटैक कर देती हैं, लेकिन ALITA अब काफी ज्यादा पावरफुल थी, इसीलिए वो उन सारी मशीन्स को डिस्ट्रॉय कर देती है और सब कुछ तबाह कर देती है। इसके बाद वो वेक्टर के पास जाती है, लेकिन तभी वहाँ पर वेक्टर का वो रोबोट आ जाता है जो ALITA पर अटैक कर देता है। अब ALITA काफी होशियारी से उसका सामना करती है और उसको बीच से काट कर जान से मार देती है, लेकिन तभी ALITA को हल्की सी चोट लग जाती है और उसे अपना पास्ट याद आ जाता है, यानी कि उसकी याददाश्त अब वापस आ चुकी थी। दरअसल ALITA एक योद्धा थी जिसने वर्ल्ड वॉर में भी पार्टिसिपेट किया था, लेकिन उस लड़ाई में ALITA के सारे दोस्त मारे जाते हैं और ALITA की भी बॉडी को काट कर उसे कचरे में फेंक दिया जाता है। और ये सब किसी और ने नहीं बल्कि स्काई सिटी के मालिक ने किया था। फिर ALITA को अपने मिशन के बारे में याद आ जाता है कि उसका मिशन स्काई सिटी के मालिक को मारना है। यहाँ पर ALITA अपने दोस्तों को खोकर काफी ज्यादा इमोशनल थी, इसीलिए वो गुस्से में आकर वेक्टर को भी जान से मार देती है। अब ALITA के पास साइंटिस्ट की कॉल आती है कि ह्योगो स्काई सिटी की तरफ बढ़ रहा है। फिर ALITA जल्दी से ह्योगो के पास जाती है। फिर ALITA ह्योगो से कहती है कि हमें स्काई सिटी जाने की कोई जरूरत नहीं, वहाँ ऐसा कुछ नहीं है जैसा तुम सोच रहे हो, और वो उसे वापस आने के लिए बोलती है। लेकिन ये सब स्काई सिटी का मालिक देख रहा था। फिर वो उन लोगों को मारने के लिए अपना एक वेपन छोड़ता है जिससे ह्योगो की बॉडी पूरी तरह से कट जाती है और ALITA उसका जल्दी से हाथ पकड़ लेती है। लेकिन कुछ ही देर में ALITA से उसका हाथ छूट जाता है और ह्योगो नीचे गिरकर मर जाता है। ALITA यहाँ पर काफी दुखी थी और रो भी रही थी। यहाँ पर ALITA स्काई सिटी के मालिक पर काफी ज्यादा गुस्सा थी और अब उसका बस एक ही लक्ष्य है कि वो स्काई सिटी में जाकर स्काई सिटी के मालिक को जान से मार देगी। इसके बाद हम ALITA को देखते हैं कि वो रेस गेम को जीत चुकी है। फिर वो अपनी तलवार को स्काई सिटी की ओर दिखाती है, मानो वो स्काई सिटी के मालिक से कह रही हो कि वो जल्द ही स्काई सिटी में आकर उसे जान से मार देगी। और इसी के साथ इस मूवी का दी एंड हो जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने प्यारे भाई को सब्सक्राइब करना मत भूलें। For more videos please visit my channel.